हेलो दोस्तों, मध्य प्रदेश में कब लग सकती है आचार संहिता, उसकी एक्सपेक्टेड डेट आ चुकी है दोस्तों, और उससे मध्य प्रदेश में जो सरकारी भर्तियों का सिलसिला चल रहा है उस पर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा उसके रिगार्डिंग न्यूज़ है दोस्तों। ये भास्कर एक्सक्लूसिव न्यूज़ है। ठीक है दोस्तों, तो देखते हैं क्या इसमें भास्कर, दैनिक भास्कर ने कवर किया है। तो दोस्तों देखिए, हेडलाइन लिखी, छः से पंद्रह अक्टूबर के बीच लग सकती है आचार संहिता। मध्य प्रदेश में सरकार के पास दो महीने, क्या अटक जाएँगी नई भर्तियाँ, विकास कार्यों का क्या होगा। तो दोस्तों देखते हैं इसमें क्या लिखा है। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनावों की तारीखों का ऐलान 6 से 15 अक्टूबर के बीच हो सकता है। इसके साथ ही आचार संहिता लागू हो जाएगी। जानकार कहते हैं कि चुनाव आयोग ने वोटर लिस्ट के अंतिम प्रकाशन की अंतिम तारीख 4 अक्टूबर तय की है। इसके बाद 10 दिन में कभी भी चुनाव कार्यक्रम की घोषणा हो सकती है।
Read all scheme-related documents carefully.
ऐसे में सरकार के पास चुनावी घोषणाएँ और विकास कार्यों का लोकार्पण, भूमि पूजन करने के लिए सिर्फ दो महीने का वक्त है। आचार संहिता के दौरान अधिकांश सरकारी कामों पर अस्थायी रोक लग जाती है। ये वे काम होते हैं जिनसे सरकार को फायदा होने का अंदेशा होता है। तो क्या आचार संहिता लगने के बाद पचास हज़ार नई भर्तियों की प्रक्रिया रुक जाएगी? जिन परीक्षाओं के रिजल्ट आ चुके हैं और जिन पदों के लिए विज्ञापन जारी होना है उनका क्या होगा? आपके इलाके की सड़क आधी बन गई तो वो पूरी होगी या नहीं? दैनिक भास्कर ने ऐसे कई सवालों के बीच, तो ऐसे कई सारे सवाल जो है दैनिक भास्कर ने उठाए और पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त ओपी रावत से बात करी, तो उसमें क्या निकला देखते हैं। तो प्रश्न ये उठा कि पचास हज़ार से ज़्यादा सरकारी पदों पर भर्ती का क्या होगा। तो मुख्यमंत्री ने हाल ही में कहा है कि तिरालीस हज़ार छः सौ चालीस पदों के परीक्षा परिणाम घोषित कर चुके हैं। ग्यारह हज़ार दो सौ अट्ठारह पदों के लिए परीक्षा हो चुकी है और परिणाम तैयार हो रहे हैं। चार हज़ार आठ सौ बावन पदों पर परीक्षा कराने की प्रक्रिया चल रही है और तेईस हज़ार सोलह पदों पर विज्ञापन जारी कर जल्द ही परीक्षा कराई जाएगी। ग्यारह हज़ार छः सौ तीन पदों के लिए विज्ञापन
Share market में इन्वेस्ट करें,
विज्ञापन जारी करेंगे। इन इतनी भर्तियाँ करने के बाद और पचास हज़ार पदों पर भर्ती की जाएगी। तो दोस्तों क्या जवाब आया, ओपी रावत ने क्या कहा? तो यह चुनाव आयोग को देखना पड़ेगा कि भर्ती अभी क्यों निकाली जा रही है। इसका आधार है कि भर्ती इसका आधार है कि भर्ती देर से क्यों निकाली गई, नहीं तो यह माना जाएगा कि यह भर्ती जानबूझकर देर से शुरू की गई। यदि मौजूदा सरकार फिर से सत्ता नहीं आई तो नई सरकार के सिर मर जाएगा, इस भर्ती को कैंसिल किया जाएगा। यदि इलेक्टोरल पॉलिटिक्स है जिसे चुनाव आयोग भांप लेगा तो इसे रद्द भी कर सकता है। यह आयोग के परीक्षण पर निर्भर करता है कि क्या यह चुनाव में लाभ लेने के लिए तो नहीं किया गया।
तो ये सब निकला है दोस्तों निष्कर्ष अभी, और अब देखते हैं क्या होता है। और देखिए ये यहाँ पे कुछ प्रीवियस ईयर्स जो हैं, जब जब चुनाव हुए हैं तो कैसे आचार संहिता लगी, कब मतदान हुआ, उसका कुछ दिया है डाटा। 2018 में आचार संहिता 6 अक्टूबर को लगी थी और मतदान 28 नवंबर को हुआ था और मतगणना 11 दिसंबर को हुई थी। ऐसे ही 2013 में 4 अक्टूबर को आचार संहिता लगी थी, 25 नवंबर को मतदान हुआ था और मतगणना 8 दिसंबर को हुई थी, और 8 का भी दिया है 2008 का भी। तो दोस्तों ये 40 से 55 दिन का टाइम लगता है इसमें आचार संहिता और मतदान के बीच का, जो इसमें नीचे दिया भी है। आचार संहिता और मतदान की तारीख के बीच 40 से 55 दिन का गैप होता है। ठीक है, तो ऐसा इसमें दिया गया है। पिछले तीन चुनावों के ट्रेंड को देखें तो मध्य प्रदेश में आचार संहिता लागू होने और मतदान की तारीख के बीच 40 से 55 दिन का गैप था। ऐसे में संभावना है कि इस चुनाव में आचार संहिता 6 से 15 अक्टूबर के बीच लग जाएगी और मतदान भी उसके बाद आपका हो जाएगा 40 से 55 दिन के बाद, यानी आप मान सकते हैं नवंबर के एंड में जो है मतदान होता है। ठीक है दोस्तों, तो ये था आप भर्तियों पर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा वो मैंने आपके साथ साझा कर दिया है। और अब बाकी आप लोगों का क्या मत है वो लोग वो सब आप कमेंट सेक्शन में बताएं। धन्यवाद।